दोस्तों अगर आप भी क्रिस गेल को एक बहदरीन खिलाडी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजेगा दोस्तों कई बार मैदान पर देखा जाता है कि विकेट लेने के बाद गेंदबाज अलग ही तरीके का सेलिब्रेशन करते हैं जिसको देखने के बाद आप भी अपना पेट पकड़ कर हसने लगोगे चलिए बताते हैं आपको क्रिस गेल ने क्या किया लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि आंद्रे रसेल और क्रिस गेल में कौन है बढ़िया सेक्सर किंग इस बात का जवाब हमें नीजे कॉमेंट सेक्शन पर जरूर दीजेगा दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं वेस्ट इंडीज और साउथ अफरिका के बीश में T20 सीरीज चल रही है वेस्ट इंडीज की टीम ने साउथ अफरिका को चौथे T20 इंटरनेशनल मैच में 21 रन से हरा दिया इस मैच के दोरान वेस्ट इंडीज के विस्पोर्टक बल्ले बाज क्रिस गेल को उनके निराले अंदाज के लिए देखा गया जी हाँ मैच के दोरान क्रिस गेल को कैप के साथ में गेनबादी करते हुए देखा गया वेस्ट इंडीज के इस खास कदम ने कॉमेंटेटर सहीत प्रसंशकों को पूरी तरह से चौका दिया गेल ने अफरीकी बल्ले बाज रीजा हेंट्रिक्स को दूसरे ओबर की पहली गेंद पर धीमी गती की गेंद फे कर चकमा दिया बल्ले बाज गेंद को पूरी तरह से हिट करने में विफल रहा और साथ ही वो क्रीच से आगे निकल गया इस बीच निकोलस पूरन ने कोई गलती नहीं की और बेल्स को उड़ा दिया बता दें वैसे तो वेस्ट इंडीज के खिलाडी मैदान पर अपनी एक्टिविटीज को लेकर काफी जादा चर्चा में बने रहते हैं और IPL में भी देखा जाता है कि वेस्ट इंडीज के खिलाडी नए नए कारनामे करते रहते हैं विकेट लेने के बाद क्रिस गेल को खास अंदाज में सलिब्रेट करते हुए देखा गया टोपी और चश्मे में गेल विकेट लेने के बाद मैदान पर ही गुलाटी मारने लगे जी हाँ बल्ले बाजो गेंद बाजो या फिर शेत्र रक्षन गेल ने अपनी हरकतों से अपने प्रशनसुकों का हमेशा ही मनुरंजन किया गेल ने हर बार साबित किया है कि उन्हें क्यों सबसे मनुरंजक क्रिकेटर माना जाता है आपको बता दें कि गेल का ये सलिब्रेशन देख करतों मैदान में मौझूद हर एक शक्स की हसी निकल गई और जैसे ही क्रिस गेल का ये फणी मुमेंट कैमरे में कैद हुआ थोड़ी ही देर में सोशल मीडिया पर इतना जादा वारल हो गया कि लोग इस पर जम कर कॉमेंट कर रहे है और क्रिस गेल के इस अंदाज को एंजॉय भी किया जा रहा है लेकिन ये कहना पूरी तरह से गलत नहीं होगा कि गेल इस तरह के कारनावे करते रहते हैं और सभी को मैदान पर हसाते रहते हैं उनका मनुरंजन अक्सर किया करते हैं सही माइने में कहा जाए तो पूरी वेस्ट इंडीस की टीम ही अपनी कलाकारी के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है आपको बता दें कि वेस्ट इंडीस की इस जीत के बाद सीरीज अब दो-दो से बराबर पर आ गई है वेस्ट इंडीस के कप्तान कारन पुलार्ड ने 25 गेन पर धमाकेदार 51 रणों की शानदार पारी खेली इस बाद का जवाब हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब केजे हमारे यूट्यूब चैनल को धन्यवाद